हलो देर धन्ता लैब्रेरी के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए और वीडियो लेके आगया हूं जिसमें मैं बताने वाला हूं कैसे चुटकियों में आप अपने जीमेल का पास्टवर्ट चेंज कर सकते हैं और अपने आकाउंट को सिक्योर कर सकते हैं तो पेना किसी देरी के आए देखते हैं सबसे पहले आपको गूगल ओपन करना है गूगल ओपन करने के बाद आपको यहां मल्टिवल डॉट आइकन पे जाना है और आपको अकाउंट पे क्लिक करना है अकाउंट पे क्लिक करने के बाद आप यहां पे देख सकते ह आपके Gmail account का welcome screen खुल जाता है उसके बाद आपको जाना है security tab में security tab में जाने के बाद सबसे पहला option मिल जाता है आपको protect your account तो Google आपको खुद recommendation कर देता है अपने account को protect करने के लिए तो आप इस option के थूप Google का पूरा टूर ले सकते हैं और आपको अगर अपना password चेंज करना है तो आपको थोड़ा सा scroll down करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं password तो आपको यह अपनी last date भी बताता है कि कब आपने अपना password चेंज किया था अपने Google account को secure करने के लिए आपको two step verification को भी on कर देना है तो अब देखते हैं password चेंज कैसे होगा तो password चेंज करने के लिए मैं just इस पर click करूँगा click करने के बाद यह सबसे पहले आपसे verify करवाएगा तो आपको इसमें अपना password डाल देना है मैंने यहाँ पे password डाल दिया है password डालने के बाद आपकी एक नई screen pop up हो जाती है जिसके अंदर आप अपना नया password चूज कर सकते है तो यहाँ पे आपको अपना नया password डाल देना है और यहाँ पे आपको confirm password डालना है और just change password पे click कर देना है उसके बाद आपका Gmail account सब जगे से log out हो जाएगा और आपको अपना Gmail account वापिस से शुरू करने के लिए अपने नया password के साथ login करना होगा तो यह तो हो गया हमारा password चेंज करना उसके बाद आप यहाँ से two step verification को भी on कर सकते हैं अपने password को और secure बनाने के लिए तो आपको वापिस से अपना password verify करना होगा तो यहाँ पर आपको option मिल जाता है आपके device का और यहाँ पर आपको एक mobile number मिल जाता है जहाँ पर आप अपना two step verification को enable कर सकते हैं तो turn on करने के लिए आपको जस्ट यहाँ पर turn on पर क्लिक कर देना है मैंने already on कर रखा है तो इसलिए मुझे यहाँ पर turn off का icon आ रहा है After that आप यहाँ पर अपने protect your account का भी एक टूर ले सकते हैं तो उसमें आपको Google multiple चीजे बताएगा आपके device के बारे में आपकी recent activity के बारे में और आपने कहां कहां अपने Google account को किन किन devices पे login किया है तो आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा ऐसी more informative उस्क्राइब के लिए हमारी यूट्यूब चैनल को सब्स्क्राइब करें डोंट पोगेट तो प्रेस दरोडिक्रेशन बेल आइकन थैंक्स फर वाचिंग